हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ज़ेनोक्सा टैबलेट के बारे में, जो कि इस टैबलेट का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा मानसिक रोगों या दौरा पड़ने की जो समस्या होती हैं उन सभी कंडीशनों में इसे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं ज़ेनोक्सा टैबलेट के बारे में, इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, उन कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, कौन कौन से पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं, क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट है, किससे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं ज़ेनोक्सा टैबलेट, जो कि आपके पास के मेडिकल स्टोर पर बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाता है। यह 150, 300, साढ़े चार सौ एम जी और छः सौ एम जी में अवेलेबल हो जाता है। और यह एम जी डिपेंड करता है कि आपको पेशेंट की क्या कंडीशन है, उस हिसाब से इसको एम जी का कंफर्मेशन डॉक्टर के द्वारा किया जाता है और उसी हिसाब से जितने एम जी के आप मेडिसिन को लेते हैं उस हिसाब से इसका प्राइस फ्लक्चुएट होता रहता है। अब बात करते हैं ज़ेनोक्सा टैबलेट में क्या क्या कॉम्बिनेशन है, तो इसमें एक ही कॉम्बिनेशन है OXCARBAZEPINE. बात करें OXCARBAZEPINE जो कि एक तरीके का साइकोटिक ड्रग्स क्लास से बिलोंग करने वाली मेडिसिन है, जो कि एक तरीके के एंटी कन्वलेसेंट है, जो कि ब्रेन में जो भी अनियंत्रित नर्व सेल्स होती हैं उनको यह नियंत्रित रखने का काम करता है, मेंटेन रखने का काम करता है। इस मेडिसिन का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा दौरा पड़ने की समस्या होती है, मिर्गी की समस्या आती है या फीट्स आते हैं, तो उन सभी कंडीशनों में इसे दिया जाता है बहुत ज़्यादा। इसके अलावा इसे नर्वस सिस्टम से जुड़ी और भी समस्या में इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है, जैसे कि मूड डिसऑर्डर होता है, जो कि मूड स्विंग होने की समस्या होती है, बहुत जल्दी पेशेंट में बहुत ज़्यादा नकारात्मक विचार आने लगते हैं, बहुत जल्दी गुस्सा हो जाना, अपने बिहेव पे कंट्रोल ना रह पाना, इस तरीके की समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में दिया जाता है। इसके अलावा एंजाइटी डिसऑर्डरों में भी देते हैं, जो कि मानसिक तनाव होने की समस्या होती है, देर रात तक जगे रहने की समस्या होती है, नींद नहीं आता है, इंसोमेनिया की समस्या होती है, तो इन सभी कंडीशनों में दिया जाता है। यह मेडिसिन अकेले दी जाने वाली मेडिसिन नहीं है, कभी-कभी यह दवा को अकेले दी जाती है, नहीं तो ज़्यादातर इस मेडिसिन को अदर मेडिसिन के साथ कंबाइंड करके दिया जाता है, जिससे जो भी समस्या है वह बहुत जल्दी क्योर हो सके। तो इन सभी पर्पज़ों में इसे इस्तेमाल करते हैं, इनके यह बेनिफिट होते हैं। बात करें इस दवा का क्या डोज होता है, तो डोज डिपेंड करता है कि आपकी एज, हेल्थ की कंडीशन और आपका प्रॉब्लम क्या है, किस पर्पज़ में ले रहे हैं, उस हिसाब से इसका डॉक्टर के द्वारा डोज का कंफर्मेशन किया जाता है। यह एक तरीके के शेड्यूल एच मेडिसिन है, जो कि किसी के बताए जाने पर इस्तेमाल नहीं की जाती है, यह डॉक्टर के सलाह के बाद ही इस्तेमाल किया जाता है। इसीलिए आप इस दवा का इस्तेमाल और इस दवा का डोज का कंफर्मेशन डॉक्टर की रेख देख में करें, जिससे आपको किसी प्रकार की कोई नुकसान देखने को ना मिले। बात करें क्या नुकसान हो सकता है, अगर आपको सूट नहीं करता है तो वॉमिटिंग, सर में दर्द, त्वचा में लालीपन, चेहरे में सूजन आना, मुंह का सूखना, चक्कर आना, दस्त की समस्या, इस तरीके के नुकसान देखने को मिल सकता है। किसे नहीं लेना है, अगर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं, ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, किसी भी प्रकार का आपको कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन कोर्स चल रहा है, तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे बिल्कुल इस्तेमाल ना करें और करते हैं तो डॉक्टर की रेख देख और डॉक्टर के सलाह के बाद करें। तो यही था ज़ेनोक्सा टैबलेट के बारे में और OXCARBAZEPINE के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.